Asalamoualaikum viewers, welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो अल्लाह का नाम लेके स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो गर्मी है तो मैंने कहा कुछ ठंडी ठंडी सी रेसिपी बना लेते हैं। आज मैं बना रही हूँ mango ice cream. बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़े की बनी हुई थी, आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। तो इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक बाउल लिया है जिसमें मैंने एक कप ठंडी क्रीम ले ली है, जिसे मैंने दो से तीन घंटे पहले फ्रीज़र में रख दिया था। ये बिल्कुल चिल्ड है, तो इसे हम अच्छी तरह से बीट करते हैं। मैं आज आइसक्रीम हैंड बीटर से बना रही हूँ, इसमें मैं जो इलेक्ट्रिक बीटर है वो यूज़ नहीं करूँगी, ताकि आपको पता चले अगर आपके पास वो इलेक्ट्रिक बीटर नहीं है तो आप हैंड वाले बीटर से भी आइसक्रीम बना सकते हैं। तो इसे अच्छी तरह से हम बीट करते जाएंगे। ये देखिए, जिसे मैं बीट करती जा रही हूँ। आपने हाथ को बराबर तेज़ी से चलाते जाना है ताकि ये हमारी क्रीम जल्दी से ठंड गर्म भी ना हो जाए। चलिए जी, ये देखिए अच्छी तरह से मैं इसे हिला रही हूँ। तो उसके बाद इसे अच्छी तरह से बीट करने के बाद हम इसमें ऐड कर रहे हैं अब एक कप कंडेंस मिल्क। ये मेरा होममेड कंडेंस मिल्क है जिसकी रेसिपी मैं अपलोड कर चुकी हूँ। इसे मैंने फ्रीज़र में रख दिया हुआ था, ये इसलिए बहुत ज़्यादा थिक हो गया हुआ है। तो आप इसे पहले फ्रीज़र से बाहर निकाल लीजिएगा ताकि ये भी सॉफ्ट हो जाए। तो इसके लिए ज़रा थोड़ी सी जान लगानी पड़ रही है क्योंकि ये थिक था बहुत ज़्यादा। तो चलें मैं इसे थोड़ा सा मिक्स करती हूँ और थोड़ी देर बाद मैं आपसे मिलती हूँ। चलें जी, ये देखिए इसे अच्छी तरह से मैंने खूब जान लगा के देखें बीट किया है। तो ये देखें अब इसकी ऐसी फॉर्म आ गई है क्रीम की और कंडेंस मिल्क की। तो अब इन दोनों को भी अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इनको इनमें मैं मिक्स करूँगी एक cup mango puree. Simple mango हैं जिनको मैंने काट के तो अब जूसर में डाल के तो उनकी प्यूरी बना लिया है। इसमें मैंने कुछ भी पानी या दूध कुछ भी ऐड नहीं किया। तो आप आहिस्ता आहिस्ता से जूसर चलाते जाएंगे ना तो ये आपकी प्यूरी तैयार हो जाएगी। तो इसे भी इसमें डाल के अच्छी तरह से हम करेंगे मिक्स। तीनों की मिकदार देखिए मैंने एक जैसी रखी है। एक कप ही क्रीम है, एक कप ही कंडेंस मिल्क है और एक कप ही मैंगो प्यूरी है। इसको भी अच्छी तरह से इसमें करेंगे मिक्स। जब ये तीनों चीज़ें हो जाएंगी यकजान, तो ये देख लें आप इसकी कैसी फॉर्म आ रही है। ये देखें बिल्कुल देखिए क्रीमी इसका टेक्सचर हो गया है। अच्छी तरह से आपने इसे देखें मिक्स करते जाना है। तो इसके बाद इसमें मैंने उधर येलो कलर को मैंने लिक्विड फॉर्म में लिया है, जो मैं इसमें कुछ ड्रॉप्स डालूंगी, जिसे हम देखेंगे हमें इसका कलर अगर ठीक लगेगा तो ठीक है, नहीं तो अगर कम लगेगा तो आप इसमें येलो कलर अपने टेस्ट के हिसाब से या आपको जो आपकी आंखों को अच्छा लग रहा है उसके ज़्यादा से और भी ऐड कर सकते हैं। अभी मैंने थोड़ा सा डाला है तो ये देखिए मैंने मिक्स किया है तो इसका कलर भी लाइट है तो मुझे कम लग रहा है। अब मैं थोड़ा सा इसमें येलो कलर और ऐड कर देती हूँ। ये देखें जी, मैंने आप भी ऐसे थोड़ा थोड़ा करके एक ऐड कीजिएगा, एक दफ़ा से बिल्कुल ऐड ना कर दीजिएगा। ये देखिए अब इसका कलर बिल्कुल ठीक लग रहा है। इसको भी अच्छी तरह से करेंगे मिक्स। तो इसके साथ साथ ही मैं आपको बताती जाऊँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर करें, मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कर दिया करें अपने फ्रेंड्स के साथ, और प्यारा सा कमेंट भी दे दिया करें।
और please press the bell icon button, इससे जो ओल का जो होता है उससे ज़रूर किया करें, इससे जो मेरी आने वाली रेसिपी है सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। चलिए जी, ये देखिए, ये हमारा बिल्कुल ही आइसक्रीम का जो बैटर है वो रेडी है। तो अब मैं इसको किसी बाउल वगैरह में नहीं रखूँगी फ्रीज़र में जमाने के लिए। ये मैंने छोटे छोटे से कप लिए हैं, इनमें देखिए मैं अपने हिसाब के अपने समझ लें हिसाब से इसमें थोड़ी थोड़ी सी आइसक्रीम डाल रही हूँ। इन सब जो छोटे छोटे बाउल हैं इन सबको हम कर लेंगे अच्छी तरह से फिल। तो उसके बाद इसके रखे रखेंगे हम छः से आठ घंटे के लिए फ्रीज़र में। तो ये देखिए जी, मैं इनको फिल कर रही हूँ। तो ये मेरे, आप देखते जाएँ कितने मेरे नाइन ये फिल हुए थे। ये छोटे छोटे जो, जो मेरी गिलासियाँ कह लें आप, कप कह लें, कप आइसक्रीम, हाँ जी कप बिल्कुल ठीक है। तो ये मेरे नौ बने थे, एक कप से आप अंदाज़ा लगा लें आपके ये नौ कप बनेंगे आइसक्रीम के, और बहुत ही टेस्टी बनी थी। ये देखिए सब में मैंने डाल दिया एक बात, इसे ऐसे टैप कर दिया है ताकि इसके ऊपर से लेयर एक जैसी हो जाए। चलिए अब मैं दिखाती हूँ आपको। ये देखें जी, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और ये देखें नौ, नाइन कप बने हैं हमारे। अब इनको मैं ऊपर से इनके कवर लगाऊंगी, कैप। ये देखें इनको ऊपर से कैप लगा रही हूँ, लगा के इसको छः से आठ घंटे के लिए हमने रखना है फ्रीज़र में। चलें जी, ये देखें अब ये रह गया, इस पर भी हम लगा देते हैं। अब इसको रख देते हैं फ्रीज़र में। ये देखें जी, ये फ्रीज़र में मैंने रख दिया था। ये मैंने शाम को बनाई थी और सुबह मैंने निकाली थी। तो ये देखें बहुत ही अच्छे से ये फ्रीज़ हो गई हुई है। अब सब मैं जो कप है उनके ऊपर से इनकी कैप उतार रही हूँ। ये देखें जी, बहुत ही अच्छी फ्रीज़ हुई हुई थी। हालांकि गर्मी है, मुझे था शायद फ्रीज़ ना हो, लेकिन बहुत अच्छी फ्रीज़ हुई हुई थी। तो उम्मीद करती हूँ आप ज़रूर ट्राई करेंगे। ये देखें जी, ये इनकी लुक देखें आप, बहुत ही टेस्टी थी। आप देख रहे हैं कैसे इनके बाहर भी अभी बर्फ़ है, अभी तो फ्रीज़र से निकाले हैं मैंने जी। बिल्कुल ये चिल्ड और बिल्कुल ठंडी थी, बहुत ही मज़े की थी। तो अभी आपको मैं एक ट्राई भी करके दिखाती हूँ। बहुत ही टेस्टी बनी हुई थी। कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको कैसी लगी मेरी आइसक्रीम की रेसिपी। ये देखें जी, अब ऐसे हम करते हैं हम ट्राई। तो ये देखें जी, हम्म, बहुत ही यम्मी और बहुत ही मज़े की है। आप देख लें आराम से ये बिल्कुल टूट रही है, इसमें कोई बर्फ़ के क्रिस्टल नहीं थे। बहुत ही टेस्टी थी, क्रीमी क्रीमी थी। तो चलें जी, चलती हूँ इसके साथ ही। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। जल्दी हाजिर होंगी नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।